माता महाकालिच्या पावन भुमेत शक्तिला नमन करतो भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहब अम्बेड कर्याना वंदन करतो चंद्रपूर कराना माजा नवश्कार देश में गर्मी का पारा बढ़ रहा है और सियासी पारा भी चड़ रहा है लेकिन मैं देख रहा हूं आपके उत्सा में आपके जोश में और आपके जज़बे में कोई कमी नहीं है इस बार चंद्रपूर ने भी मन बना लिया है फिर एक बार फिर एक बार और चंद्रपूर से इतना सारास नहीं मिलना मेरे लिए और भी विशेश है एक चंद्रपूर ही है जितने अयोध्या में भव्य राम मंदिर निर्मान के लिए लकड़ी भेजी नए भारत की प्रतीक संसत की नई इमारत में भी चंद्रपूर की ही लग लगड़ी लगी हुई है चंद्रपूर की ख्याती पुरे देश में पहुची है मैं चंद्रपूर के लोगों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ कल से नववर्ष और नवरात्री का पावन पर्व भी शुरू हो रहा है सभी देश वास्यों को इन पर्वों की हार दिक्षुप कामना है समस्त बंदु भगिनिना गुडी पाडवाचा आणि नूतन वर्षाचा हार दिक्षुपेच्छा साथियों 2024 लोकसभाच चुनाव स्थिर्ता बनाम अस्थिर्ता के बीच का चुनाव है एक और भाजपा एंडिये है जिसका धे है देश के लिए कड़े फैसले लो बड़े फैसले लो दूसरी और कॉंग्रेस और इंडी गड़बंदन है जिसका मंत्र है जहां भी सत्ता पाओ खूब मलाईख खाओ इंडी गड़बंदने हमेशा देश को अस्थिर्ता में जोंका है एक स्थिर सरकार क्यों और कितनी जरूरी होती है ये महाराश्ट्र से बहतर और कौन जानेगा इंडी एलाइंच की केंद्र में जब तक सरकार रही महाराश्ट्र की लगातार उपेक्षा होती रही जब इंडी एलाइंच वाले धेर सारी साजी से करके जनादेश लूट कर राज्य की सत्ता में पहुँचे तो भी इनोंने सिर्फ और सिरफ खुद का ही विकास किया परिवार का ही विकास किया किसका कितना हिस्सा होगा कौन सा ठेका किसको मिलेगा मलाईदार पोस्ट किसके खाते में कितनी आएगी ये पूरे महाराश्ट्र का भविश इनोंने अपनी इसी हिसाब किताब के भेंट चड़ा दिया उपा महाराश्ट्र के विकास से जुड़ा कोई भी प्रोजेक्ट देखते ही ये कहते थे कमिशन लाओ या काम पर ब्रेक लगाओ जब यहाँ पर नए एरपोर्ट की बात आई इंडी अलाइस वालों ने कहा कमिशन लाओ या काम पर ब्रेक लगाओ इन लोगों ने जली उक्त शिवार योजना बन कर दी बली राजा जल संजवीनी योजना जो वीदर्ब और मराठा वाड़ा में सिंचाई के लिए थी उसे भी इंडी गड़ बंदन वालों ने ठप कर दिया था विदर्ब के विकास के लिए मैंने जिस सम्रुद्धी महामार का लोकारपन किया उसका भी इन लोगों ने विरोध किया था इन लोगों ने मराठा वाड़ की वाटर ग्रीड योजना बंद कर दी कौकन में रिभाइंटरी पोजेक रोग दिया मुंबई मेट्रो का काम रोग दिया था यहां तक कि पी एम आवाज के लिए केंद्र से पैसा आने के बावज़ी दिलों ने गरीबों को घर देना बंद कर दिया था इनका लक्स एक ही था कमिशन लाओ या काम पर ब्रेक लगाओ भावी और बहनों हमारी सरकार ने महाराश्ट्र और विदर्व के विकास के लिए इन सभी योजनाओं को फिर से शुरू किया है मुक्यमंत्री एकणाजी सिंदे उप मुक्यमंत्री देवेंदर फड़नविज जी और अजीद पवार जी के साथ पूरी सरकार दिंदरात काम कर रही है विकास के बड़े काम तेजी से पूरे हो रहे हैं और जम नियत सही होती है तो नतीजे भी सही होते हैं इसलिए सात्योवाद देश का दलीत, पिछड़ा, आदिवासी और गरीब मोदी सरकार को अपनी सरकार मानता है, अपनापन मैसूस करता है, मोदी किसी शाही परिवार में पैदा होकर प्रधान मंत्री नहीं बना, मोदी गरीब परिवार में जन्मे लेकर, आपके बीच रहकर, यहां तक आपने पहुचाया है, और इसलिए मुझे पता है, जिन करोडों देश वाच्चियों के पास अपना गर नहीं था, उनमें ज्यादा तर दलीत, पिछड़ा, आदिवासी ही थे, यह दलीत, बंचीत, आदिवासी ही थे, जिनकी बस्तियों में पीने को पानी नहीं था, बीजिली नहीं, सडके नहीं, इसी समाज के बच्चों को सिख्षा के अभाव से सबसे ज़्यादा जूजना पड़ता था, साथियों, इसलिए मोदी ने गारंटी दी थी, कि हमारी सरकार, दलीत, आदिवासी, और पिछड़ा परिवारों का जीवन, बदलने के लिए काम करेगी, मोदी ने बंचीत वर्क के हालातों को बदलने के लिए निरंतर मेहनत की है, देश में जिन चार करोड गरीबों को पी-एम आवास मिले हैं, उनमें सबसे ज़्यादा इसी वर्क के लोग है, हमने जिन दस करोड से ज़्यादा परिवारों को मुप्त उजवला सिलिंडर दिया, वो कौन हैं, वो अधिकाउश इसी वर्क के लोग हैं, हमने वंचीत वर्क के हर परिवार के गर में साउचाले बनवाया है आज हम असी करोड से ज़्यादा जरुवत बंदों को मुप्तराशन दे रहे हैं इसमें हमारे बलीत, आदिवासी और पिछड़ा ही सबसे ज़्यादा है आपको पीछे मुड़ कर देखने की ज़रुवत नहीं है आप कुद का लगाव कोभी तो भी दिखाई नहीं देगा आखिर तक लोग खड़े हैं यहां कुछ लोगों को मन करता है जरा देखें पीछे कितले लोग है जहां मेरी नजर पहुंचती है मुझे लोग ही लोग नजर आ रहे हैं और इसलिए आप लोग पीछे मुड़कर नहीं देखो के तो चलेगा आज पच्चास करोर से जादा गरीबों को पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज मिल रहा है आज जिन ग्यारा करोर किसानों के खाते में किसान सम्मान निदी का पैसा जा रहा है वो छोटे वर कमजोर किसानी है आज हमारे दलीद, वंचीद, पीछड़ा और आदिवासी समाज के लोग सीर उठा कर जिन्दगी जी रहे यह सब कुछ हो रहा है तो इसका सरे किसको जाता है इसका सरे किसको जाता है इतनी प्रगति हो रहे हैं सरे किसको जाता है देश गरिब से गरिब्यक्ति का भला कर रहा है इसका सरे किसको जाता है आपका जवाब गलत है ये मोदी के कारण नहीं ये सब आपके एक वोट की ताकत ने किया है आपने मोदी को अशिरवा दिया है और इसलिए ये जो पुन्यकार्य है उसके आप भी उतने ही हकदार है साथियों राजनितिक पार्टियों का इदाइत्व होता है कि वो जनता की समस्याओं का समाधान करे लेकिन कॉंग्रेस पार्टी खुद ही समस्याओं की जननी है आप आजादी के बाद से गिनना शुरू किरिए देश का विभाजन हुआ मजहब के नाम पर ये विभाजन किसने करवाया किसने करवाया किसने करवाया देश आजाद होते ही कश्मीर में समस्याओं खड़ी कर दी गई कश्मीर में समस्याओं किसने पैदा की जराब पूरी ताकत से बताईए दिल्ली तक आवाज जानी चाहिए एक कश्मीर को किसने मुसिबत बढ़ागा हमारे आसपास ही दुनिया के कई देश आजाद हुए वो हमसे कहीं आगे बढ़ गए लेकिन हमारा भारत पिछड़ता गया तब ज्यादातर समय देश में किसकी सरकार थी देश दसकों तक आतंकवात का शिकार रहा आए दिन कहीं भी बंबलाष्ट हो जाते थे तुस्ति करन के लिए आतंकवाद्यों को समरक्षन कौन देता था आतंकवाद्यों को समरक्षन कौन देता था देश में नकसलवाज जैसी समस्या इतनी विक्राल हो गई ये लाल आतंक किसकी देन था किसके देन था साथियों आजादी के साथ दसक बाद तक राम मंदिर का 500 साल पुराना विवाद बना हुआ था अजयोध्य में राम मंदिर के निर्मान पर अडंगा कौन लगाता था अडंगा कौन लगाता था कौट में किस पार्टी के लोग बगवान राम के अस्तित्वर पर सवाल उठाते थे कौन सी पार्टी के वकील सुप्रीम कौर्ट में जाकर कहते थे कि राम मंदिर पर फासला न सुनाए किस पार्टी ने राम मंदिर प्रांट पतिश्टा आउजन का बहिश्कार किया किस पांटी ने दसकों तक बाबा साम आम बेड़कर वो भारत रत्न नहीं मिलने दिया इतने दसकों से हमारे लोग पिछड़ा वर्गायों को सम्विधान का दर्जा देने की मांग करें किस ने पिछड़ा वर्ग के साथ दोखा किया हर बात का जवाब एक ही है एक एक नहीं है एक एक नहीं है साथियों पिछले दस वर्षों से कॉंग्रेस सक्ता से बहार है आपने एंडिये को पुर्ण मभुमत दिया हमने देश की बड़ी बड़ी समस्याओं का स्थाही इलाज किया है आज महारास्ट ही नहीं बलकि पुरे देश में नक्सलवाद कमजोर पड़ गया है जो गड़ चिरोली नक्सली हिंसा के लिए जाना जाता था अब उसकी चर्चा विकास और स्टील कमपनी के लिए हो रही है हमारा गड़ चिरोली अब फौला सिटी बनने जा रहा है भाईयों बहनों हमारे यहां मराठी में एक कहावत होती है कड़ू कार ले तुपा तल ले साखरेत गोल ले तरी कड़ू ते कड़ू जुच यानि कड़वे करेले को गी में तले या सक्कर में घोले वो फिर भी कड़वा का ही कड़वा ही रहता है यह कहावत कॉंग्रेस पर सटिक लागू होती है होती है यह नहीं होती है होती है वो सुधर ही नहीं सकते वो कभी नहीं बदल सकते अपनी कर्टूतों के कारण आज कॉंग्रेस पार्टी देश के बीतर जन समर्थन खोच चुकी है इसलिए अब कॉंग्रेस खूल कर माटों और राजकरों के खेल पर उतर आई है कॉंग्रेस ने अपना जो गोशना पत्र निकाला है उसमें भी मुस्लिम लिग की भाशा लिखी गई है क्या ही आपको मंजूर है यह देश स्विकार करेगा इनके सांसक भारत के एक और विभाजन की बात कर रहे हैं इंडिय अलाइज के लोग दक्षिन भारत को अलग करने की दमकी दे रहे हैं इंडिय अलाइज में साविल डीम के पार्टी सनातन को डेंगू मेलेरिया कहकर उसके खात्वे की बात करती है और कॉंग्रेस नकली सीविसेना वाले उनी लोगों को महराट में लाकर उनसे रेली करवाते हैं अभी दो-तीन दिन पहले ही कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष ने एक और बयाम दिया है उन्होंने कहा है कि मोदी देश में जहां जाता है दूसरे राजों में जाकर जाकर के वहां कश्मीर और आर्टिकल 370 की बाते क्यों करता है आप मुझे बताईए क्या ये कॉंग्रेस की विभाजनकारी सोच है अग नहीं है कश्मीर हमारा है अग नहीं है पूरे हिंदुस्तान का है अग नहीं है हमारा सिर्टाज है अग नहीं है क्या कश्मीर के लिए ये भाषा हमें मंजूर है जब शत्रपती सिवाज इमाराद ने दिल्ली दिल्ली सल्कनत से मोर्चा लिया था तब उनोंने क्या ये कहा था कि दिल्ली में जो हो उसे मेरा क्या बात था क्या कभी 70 प्रदी सिवाज माराथ ने कहा था क्या लोग माने तिलक कभी सोच सकते थे कि पंजाम में जलिया वाला बाग हत्याकान हो तो उसे मारार्थ का क्या वास्ता कभी नहीं सोच सकते जब कश्मीर आतन की आग में जुलस रहा था कश्मीरी पंडितों के घर जलाए जा रहे थे तब स्वर्गी ये बाला साथ ठाकरे खुल कर कॉंग्रेस के खिलाप आये थे तब बाला साथ ठाकरे जी ने नहीं सोचा कि कश्मीर में आग लगी है तो उसे माराष्ट वालों का क्या वास्ता मुझे खुशी है कि हमारे एकनाथ सिंदे जी और उनकी पार्टी बाला साथ के विचारों को पुरी मजबूती से आगे बढ़ा रही है साथियों भाजपा एंडिये ने गड़ चिरोली चिमूरी से अशोग नेते जी को और चंदरपूर से मेरे पुराने साथी भाई सुदीर जी को अपना उमीद्वार मनाया है सुदीर जी ने मंत्री रहते हुए छेत्र के लिए लगातार काम किया है इन उमीद्वारों को आपका समर्धान मोदी को मजबूत करेगा मेरा आप सबसे अनुरोध है कि 19 अप्रील और 26 अप्रील को भारी संख्या में मतदान करे और मेरा आप से आगर है हर पोलिंग बूत अपने पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ दे तोड़ेंगे इस चुनाव में हमें सबसे पहले पोलिंग बूत जीतना है जीतेंगे पोलिंग बूत में गर-गर जाएंगे लोगों से मतदान के लिए अगर करेंगे गर्मी कितनी ही क्यों न हो मतदान भारी होगा सुबह सुबह मतदान कराओगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे यह सुदिर जी का काम नहीं है मोदी का है करोगे यह अशोग जी का काम नहीं मेरा काम है करोगे पक्कार करोगे सबके सब जरा हाथ उपर खड़के बताईए करेंगे मेरा एक काम करना की चुनाव तक घर घर जाना और जाकर के कहना कि अपने मोदी जी चंदरपूर आये थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम भेजा है पहुंचाएंगे मेरा प्रणाम गर गर मेरा प्रणाम पहुंचाएंगे एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत आभार भारत माता की भारत माता की भारत माता की